नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग। हमारे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप लोगों ने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और सब्सक्राइब करने के पश्चात बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को ऑन ज़रूर कर लें ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें वो आपको आसानी से मिल जाए। जी हाँ दोस्तों, पिछली वीडियो में आप लोगों ने जाना रेजिस्टेंस के बारे में और रेजिस्टेंस के टाइप टाइप के बारे में, ठीक है। तो पूरी जानकारी हमने पिछले पार्ट में दी थी, पहले पार्ट में। अगर आप लोगों ने पहला पार्ट नहीं देखा है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके पहला पार्ट देख सकते हैं, ठीक है। और और भी लिंक आपको मिलेंगे mobile repairing से संबंधित पार्ट के, तो वो भी आप देख सकते हैं। आज आपका दूसरा पार्ट है, ठीक है। इसको आप, आज दूसरा दिन है हमारा और ये दूसरा पार्ट है। तो दूसरा पार्ट हमारा है capacitor का, ठीक है। मैं पार्ट टू यहाँ पे लिख रहा हूँ, capacitor, ठीक है। ठीक है दोस्तों, अब हम capacitor के बारे में आपको बताएंगे। देखिए, capacitor का जो काम होता है, सबसे पहले कार्य, ठीक है। इसका जो कार्य है, इसका जो कार्य है वो मैं आपको बता रहा हूँ। ये चार्ज को स्टोर करता है, ठीक है। ये करंट को अपने अंदर रखता है, ठीक है। स्टोर स्टोर करता है। जैसे हम मेमोरी के अंदर, मेमोरी कार्ड के अंदर हम मेमोरी स्टोर कर सकते हैं, इसी तरह से ये करंट को स्टोर करता है, ठीक है। ये एसी को पास करता है और डीसी को रोकता है। पास करना मतलब एसी को ही हटा देता है। करंट के बीच अगर एसी है, करंट के अंदर देखिए मोबाइल में हम डीसी करंट का यूज करते हैं, ठीक है। उसके अंदर अगर डीसी आ जाती है कुछ परसेंट तो उसको ये हटा देता है और डीसी को ये बचा के रखता है यूज के लिए, ठीक है दोस्तों। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, एसी को पास करता है, डीसी को ये रोकता है। ठीक है दोस्तों, एसी को पास करता है, डीसी को रोकता है और सिग्नल को ये फिल्टर करता है। कोई भी सिग्नल हो उसको ये फिल्टर करता है।
अब सिग्नल की बात करें तो चाहे मोबाइल नेटवर्क का सिग्नल हो या किसी भी तरह का सिग्नल हो या वॉइस हो या वाईफाई सिग्नल हो, हॉटस्पॉट सिग्नल हो, ब्लूटूथ सिग्नल हो, तो उन सबको ये फ़िल्टर करता है और ये करंट को फ़िल्टर करता है, करंट को बिल्कुल साफ़ कर देता है। जो कूड़ा कचरा करंट में बचता है, जैसे पानी में हम क्लोरीन की टैबलेट डालते हैं, उसी तरह से ये बिल्कुल काम करता है। ठीक है दोस्तों, इसका डोनेटिक लेटर है सी। ठीक है, इसको सी बोलते हैं, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, इसको सी बोलते हैं। ठीक है, डायनोटिक लेटर इसका सी है। ठीक है दोस्तों, ये डायनोटिक है, सॉरी मैंने डोनोटिक लिख दिया, काट देता हूँ इसको। ठीक है, डायनोटिक लेटर इसका सी है। ठीक है दोस्तों, इसको शॉर्ट फॉर्म में सी बोलते हैं। दोस्तों ये दो प्रकार के होते हैं, पहला होता है पोलराइज capacitor, दूसरा होता है नॉन polarized capacitor. ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे पहला मैं लिख देता हूँ पोलराइज, ठीक है, सी लिख देता हूँ capacitor, शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ। दूसरा होता है नॉन सी। ठीक है, पहला पोलराइज capacitor है, दूसरा नॉन polarized capacitor है। ठीक है दोस्तों, तो इसका मैं आपको सर्किट डायग्राम इसका दिखा देता हूँ। सर्किट डायग्राम पोलराइज capacitor का सर्किट डायग्राम है, कुछ इस तरह का है। ये प्लस हो गया, ये माइनस हो गया, कुछ इस तरह का है। और नॉन polarized capacitor है उसका डायग्राम बिल्कुल सिंपल है, इस तरह का।
जो पोलराइज capacitor होता है उसमें प्लस माइनस होता है, उसको हम उल्टा नहीं लगा सकते हैं, उसको सुल्टा ही लगाना पड़ता है। लेकिन जो नॉन पोलराइज capacitor होता है उसमें कोई प्लस माइनस नहीं होता है, ठीक है, उसको उल्टा सुल्टा कैसे भी हम लगा सकते हैं। और ज़्यादातर यूज नॉन पोलराइज का होता है, पोलराइज, नॉन पोलराइज का होता है। जो पोलराइज होता है वो मेन मेन जगह लगे होते हैं, जैसे कि हर आईसी के पास एक लगा मिलेगा या दो लगे मिलेंगे करंट को फिल्टर करने के लिए। तो हम पीसीबी में उसको दिखा देते हैं, ठीक है। पीसीबी में आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, यहाँ पे पहले मैं एक डायग्राम है यहाँ पे दिखा रहा हूँ। देखिए ये एक तैंतीस दस पुराने मॉडल का एक डायग्राम है, पुराने मोबाइल में ज़्यादा ये आते थे। देखिए यहाँ पे सी लिखा हुआ है, सी दो सौ सैंतालीस, और यहाँ पे एक निशान दिया हुआ है पट्टी वाला, ये माइनस का निशान है, और जिस जिस साइड सॉरी ये प्लस का निशान है, मैंने माइनस बोल दिया सॉरी, ये प्लस का निशान है। और जहाँ पर कुछ भी नहीं है, जहाँ पर कुछ भी नहीं है वो माइनस है, वो ग्राउंड से जुड़ा होगा, ठीक है। और जो नॉन नॉन वाले होंगे उसको भी मैं दिखा रहा हूँ आपको। अब नॉन पोलराइज की दिखाता हूँ मैं, यहाँ पे देखिए सी लिखा हुआ है, सी दो सौ ग्यारह, सी दो सौ दस, सी दो सौ नौ, इनमें कोई प्लस माइनस नहीं है, इसको आप उल्टा सीधा कैसे भी लगा सकते हैं इनको, ठीक है। अब पीसीबी में कैसे दिखते हैं वो बताता हूँ। तो इस पर एक निशान है, तो जिस पे निशान मिले वो पोलराइज है और जिस पे निशान नहीं है वो नॉन पोलराइज है। और पीसीबी में इसको कैसे पहचानते हैं मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो पीसीबी में आप देखेंगे, देखिए इसी की पीसीबी हमारे पास है, तो यहाँ पे ये बड़ा वाला लग रहा है, तो इस पे देखिए ध्यान से, ये वाला यहाँ पे निशान है, तो ये निशान प्लस का है और ये वाला माइनस का है, तो ठीक है, आप इसको उल्टा नहीं लगा सकते। निकाल निकल कर आ, निकाल कर अगर ये ख़राब है, अगर आप निकाल के चेंज करना चाहते हैं तो ये निशान इसी साइड रहना चाहिए, उल्टा नहीं लगा सकते इसको, ठीक है। और जो नॉन वाले हैं बहुत सारे लग रहे हैं, देखिए ये लग रहे हैं एक दो तीन, तो ये लग रहे हैं चार पाँच छः, सबसे ज़्यादा यही लगे होते हैं। इनको, इनमें कोई प्लस माइनस नहीं होता है, इनको आप उल्टा सीधा कैसे भी लगा सकते हैं। तो इसकी यही पहचान है। अब इसके बारे में और ज़्यादा जानकारी आपको देता हूँ, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखते रहिए। दोस्तों इसके कलर भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। ये दो कलर में मिलेंगे, तो मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ बना के, चाहे नॉन पोलराइज हो या पोलराइज हो, ये दो कलर के मिलेंगे।
तो यहाँ पे देखिए एक निशान यहाँ पे बना होता है जो पोलराइज capacitor है, ठीक है, और ये बॉडी होती है। तो ये बॉडी येलो मिलेगी, ये बॉडी है येलो मिलेगी, और ये जो पट्टी है इसकी ये ब्राउन मिलेगी, या फिर इस पे लिख देते हैं या, या फिर आपको ये जो बॉडी है ये ब्लैक मिलेगी और जो ये पट्टी है ये वाइट मिलेगी, ठीक है। तो ये capacitor की, पोलराइज capacitor की पहचान है, ठीक है। अब नॉन की बात करें, अब नॉन पोलराइज की बात करें तो ये ज़्यादातर ब्राउन ही होते हैं, ठीक है। कुछ सफ़ेद भी दिखते हैं थोड़े थोड़े, लेकिन पूरे तरह से वो सफ़ेद नहीं होते। जो पूरी तरह से सफ़ेद होते हैं कागज़ की तरह, उन वो कॉइल होती है, ठीक है। तो इसमें मैं पीसीबी में आपको दिखा देता हूँ। और यहाँ पे भी, यहाँ पे तो देखिए ये पोलराइज है, नॉन पोलराइज ही दिखा देता हूँ। ये भी नॉन है, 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 ये भी नॉन है। हाँ, इसका रंग थोड़ा सा फीका भी दिख रहा है यहाँ पे, देखिए इससे अलग रंग दिख रहा है, तो ये भी capacitor ही है। तो कुछ इस तरह के ब्राउन रंग के ये आपको दिखेंगे। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, ये नॉन है, ठीक है दोस्तों। तो ये ब्राउन के मिलेंगे दोस्तों। यहाँ पे देखिए ब्राउन कलर में ये हो सकते हैं नॉन, और ग्रे में हो सकते हैं, ठीक है। तो ये कलर आप याद रखिए। जो पोलराइज capacitor है वो इस तरह के दिखेंगे दो टाइप में, और जो नॉन है वो इस तरह से दिखेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं टेस्टिंग की। तो इनकी टेस्टिंग कैसे की जाती है, तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं मल्टीमीटर से कि मल्टीमीटर को 20 के ओम पर सेट करते हैं। अगर कुछ देर वैल्यू देकर वापस आ जाता है तो वह ओके है, अन्यथा ओके नहीं है। तो ये मल्टीमीटर से हम आपको बताएंगे, ठीक। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें।
अब मैं आपको बताऊंगा टेस्टिंग। देखिए, capacitor की टेस्टिंग करने के लिए हम मल्टीमीटर को ओम की रेंज पर लगाएंगे और बीस के पे हम लगाएंगे। यहाँ पे देखिए बीस के पे हमने इसको सेट कर दिया है। अब देखिए मल्टीमीटर की दो पिन है, ठीक है। अब हम सबसे पहले पोलराइज capacitor को चेक करेंगे। तो एक मदरबोर्ड है, देखिए पुराने टाइप का है। मैं इस, इसमें इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इसमें थोड़े से कंपोनेंट थोड़े से बड़े हैं ताकि आपको अच्छे से कैमरा में दिख सके। बाकी जो नए मोबाइल आ रहे हैं उनमें थोड़े से कंपोनेंट छोटे हैं, ठीक है। कंपोनेंट तो वही है पर थोड़े छोटे हैं, ठीक है, इसलिए इसमें आराम से आपको दिख सके, तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे देखने को आपको मिलेगा पोलराइज capacitor, जिसके अंदर एक पट्टी दी हुई है। यहाँ पे इस पट्टी का मतलब है ये प्लस वाली साइड है और जहाँ पर कुछ नहीं है वो माइनस वाली साइड है। अब देखिए हम मल्टीमीटर की दोनों पिनें इस पे हम लगाते हैं तो देखिए क्या होता है रीडिंग। देखिए आप, जैसे ही मैं पिन लगाता हूँ तो मल्टीमीटर में एक बार रीडिंग आती है और फिर गायब हो जाती है। अब दूसरी साइड से मैं लगाता हूँ, पलट के लगाता हूँ पिन, तो रीडिंग फिर शो होती है और फिर गायब हो जाती है। इसका मतलब ये बिल्कुल ठीक है। अगर इस पे रीडिंग इस तरह से या तो लगातार आ रही है या एक जगह रुक जाती है तो capacitor ख़राब है, या बीप करने लग गया है। अगर हम बुजर पे सेट, सेट करके देखते हैं तो बीप करता है, या रीडिंग जीरो पे रुक जाती है, एक पे रुक जाती है, तो यह ख़राब है, ठीक है। अब पोलराइज capacitor में तो एक बार रीडिंग चढ़नी चाहिए और फिर उतर जानी चाहिए, ख़त्म हो जानी चाहिए, तो इससे ये पता चलता है कि ये सही है। इसके अलावा इस पे रीडिंग लगातार बनी रहती है तो ये ख़राब है, ठीक है। या इस पे कुछ भी नहीं दिखाता है तो भी ये ख़राब है, ठीक है। तो ये तो हो गई पोलराइज capacitor की पहचान। अब नॉन पोलराइज की बात करते हैं तो यहाँ पे देखिए काफ़ी सारे छोटे-छोटे लगे हुए हैं, यहाँ पे काफ़ी सारे हैं। तो मैं इस पे देखिए, इस पे टच कर लेता हूँ, इस वाले पे। तो इसकी पिन पे जब हम लगाते हैं तो देखिए हमें कोई रीडिंग शो नहीं हो रही है, तो इसका मतलब है ये बिल्कुल सही है। अगर इस पे कोई रीडिंग शो होती है तो ये ख़राब है। अब हम पलट के लगाते हैं, देखिए हम पलट के लगाते हैं, देखिए कोई रीडिंग शो नहीं हो रही है। वो रीडिंग इसलिए शो हुई थी क्योंकि वो पीछे टच हो गई थी हमारी पिन मल्टीमीटर की। तो दोस्तों इसके ऊपर कोई जो नॉन पोलराइज होगा उसके ऊपर कोई भी रीडिंग शो नहीं होगी। अगर उस पर रीडिंग शो होती है या रीडिंग शो होकर रुक जाती है, रीडिंग शो का होना मतलब वो शॉर्ट है, वो ख़राब है। तो इन दोनों की अलग-अलग टेस्टिंग है, ठीक है दोस्तों। तो आज की वीडियो में आप लोगों ने सीखा capacitor के बारे में, ठीक है दोस्तों, आप लोगों ने capacitor के बारे में सीखा और अगला पार्ट आएगा ट्रांसफार्मर पे, ठीक है दोस्तों। तो ट्रांसफार्मर क्या होते हैं, उसका कार्य क्या होता है और वो मोबाइल में कैसे काम करते हैं, तो उस पर अगली वीडियो हमारी आ रही है दोस्तों। और मैं एक चीज़ आपको बोलना चाहूँगा कि अगर आप मल्टीमीटर ख़रीदना चाहते हैं, एसएमडी मशीन ख़रीदना चाहते हैं, पावर सप्लाई मशीन ख़रीदना चाहते हैं, mobile repairing टूल ख़रीदना चाहते हैं, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं अमेज़न का एक लिंक डाल दूंगा, जहां से आप वो सब अमेज़न के थ्रू ख़रीद सकते हैं। चौदह इम्पोर्टेंट चीज़ें सभी का एक एक लिंक डाल दूंगा, चार पांच लिंक मैं डाल दूंगा एसएमडी का, मशीन का और मल्टीमीटर का और टूल का, तो वहाँ से आप ऑनलाइन ख़रीदना चाहें तो ख़रीद सकते हैं। अगर आप मार्केट से ख़रीदना चाहते हैं तो मार्केट से ख़रीद लें। जो चीज़ें मैंने टूल्स की वीडियो में बताई थी वही काफ़ी हैं, ठीक है दोस्तों। और अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा है जिसमें हमने रेजिस्टेंस के बारे में बताया था, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहले पार्ट का भी लिंक आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो एक लाइक दीजिए, कुछ कन्फ्यूजन है तो मुझे कमेंट कर दीजिए, ठीक है। कमेंट का जवाब आपको मिलेगा। और हम चैनल पे फ़ोन नंबर भी एक स्पेशल फ़ोन नंबर डालने वाले हैं, तो उससे आप व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, हम हमसे बात भी कर सकते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और नए मेहमानों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।